आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question says in the given figure angle OAB, angle OAB equals to 30 degree and angle OCB मतलब एंगल ये वाला OCB 57 degree. Find angleBOC. हमें ये, ये वाला एंगल फाइंड करना है, angleBOC। तो हम देखेंगे BOC किस ट्रायंगल में लाई कर रहा है, इन ट्रायंगल OBC, इस ट्रायंगल में लाई कर रहा है। अब इस ट्रायंगल में जो है साइड OC वो है इक्वल OB के। हम देखेंगे कि ये रेडियस ऑफ द सर्कल है, तो radius of the circle all throughout the circle equal होता है, चाहे वो यहाँ पर हो, यहाँ पर हो, यहाँ पर हो या कहीं पर हो, इक्वल ही रहता है। मतलब साइड OC जो है वो OB के इक्वल है। फिर हम देखेंगे साइड अगर इक्वल है तो जो है एंगल OCB वो किसके इक्वल होगा, एंगल OBC के इक्वल होगा, मतलब कि वो भी होगा 57 डिग्री। इसका रीज़न ये है, जो इक्वल साइड्स होती हैं किसी भी ट्रायंगल्स की, equal sides of a triangle contain equal angles. जो इक्वल साइड्स होती हैं ट्रायंगल की, वो जो इक्वल एंगल्स कंटेन करती हैं, मतलब ये एंगल और ये एंगल इक्वल हुए, तो in triangle OBC by angle sum property, जो एंगल सम प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी होती है ट्रायंगल्स की, उसके अकॉर्डिंग जो है angle OCB plus angle OBC plus angle COB, इन तीनों एंगल्स का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। तो हमारे पास एंगल OCB की वैल्यू कितनी है, 57 डिग्री है, और जो एंगल OBC है उसकी वैल्यू भी 57 डिग्री है, हमने ऊपर फाइंड किया था ये। और हमें एंगल COB या angleBOC कहेंगे, कहें angleBOC, इसकी वैल्यू निकालनी है। ये एंगल इसके इक्वल ही है, तो ये हो जाएगा angleBOC equals to 180 degree minus 57 degree minus 57 degree. तो ये हो जाएगा angleBOC इक्वल किसके, 180 degree minus 114 degree. Therefore जो angleBOC है वो इक्वल हो जाएगा 66 डिग्री के इक्वल। 180 माइनस 114 ये होता है 66 डिग्री। तो यही हमारा फाइनल आंसर है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।